सचिन पाइलट जी, मुरारी लाल मीना जी, मेरे साथी धीरज गुजर जी, गजराज खटाना जी, ममता बुपेश जी, ओपी हूडला जी, राम जी लाल ओध जी, अमरिता धवन जी, मंच पर विराजमान सभी नेता गंड, सभी पदा दिकारी गंड, मेरे प्यारे बहनों, मे में बहुत स्वागत, राम राम सब, मेंधी पूर बाला जी महराज की, देव नरायन भगवान जी की, मीन भगवान जी की, राम देव भगवान जी की, यह पंडित नवल किषोर जी, की धर्ती है सचिन पाइलट जी के पिता जी की धर्ती है जिनोंने आज जी वन आपकी सेवा की आज यहाँ पहली बार आने का मौका मिला है चुनाव का समय है खास तोर से चुनाव के समय मुझे हमेशा लगता है कि जनता से सच सच बात करनी चाहिए सीधी सीधी बात करनी चाहिए भाषन आप सब बता रहे थे कि कितने लोग आये हैं कितने बड़े बड़े नेता आये हैं सबने आपको अच्छा कासर भाषन दिया होगा अपने सुना होगा तो भाषन आपने बहुत सुन लिये हैं यह देश आपके जागरुकता के बल पे बना, जो हमारा स्वतैंत्रता संगराम था, वो कैसे बना, कैसे हुआ, हमारे जो नेता थे, उन्होंने जनता को साथ कैसे लिया, क्योंकि जनता जागरुक बनी, जनता समझ पाई, कि एक सामराज्य है, कि हमारे साथ ठीक बरताव नहीं हो रहा है हमें बदलाव लाना है जागरुक होने से ही एक आंदोलन बना और सिर्फ महात्मा गांदी जी जवालाल नेरू जी जैसे बड़े-बड़े नेता नहीं थे अंदोलन में आपके पूरवज थे अंदोलन में किसान थे उस समय के जो न कि हमारे साथ गलत हो रहा है इसलिए जब मैं कहती हूँ कि आप से मुझे सची बात करनी है मैं चाहती हूँ कि आप भी जागरुक बने और ध्यान से मेरी बातों को सुने देखिए मोदी जी यहां आए बाशन सुना अपने उनका नहीं सुना बाशन सुनना चाहिए सबका तब ही तो पता चलता है कि असली कौन है नकली कौन है है ना मैं तो सुनती हूँ मैंने सुना उनका भाशन मैंने उनका भाशन सुना और सच्चा ही यह है कि मुझे उनकी बाते अब हलकी लगने लग गई है हो सकता है शुरू में उनकी इच्छा थी कि कुछ करेंगे लेकिन दस साल बाद इतने सारे जूटे वादों के बाद इतनी सारी बड़ी बड़ी बाते करने के बाद फिर भी आज रोजगार नहीं है देश में आज महंगाई इतनी बढ़ रही है पूरा नहीं कर पाए इसलिए मुझे लगता है कि उनकी बाते अब हलकी पड़ रही है आपने सुना होगा एक वीडियो देखा होगा कि इनके कई सांसद और इनके कई पार्टी के सदस्य ये कहने लगे हैं अलग-अलग प्रदेशों में कि जब हमारी सरकार आएगी हम सम्विधान को बदलेंगे मंच पर मोदी जी सम्विधान की बाते करते हैं कल भीम जी रावाद बेदकर जी की काजन दिवस था उनके बारे में खुब बाते की, सम्विधान की बाते की लेकिन अपने लोगों से कहते हैं कि तुम जाओ जनता के वी जाओ और बोलो कि हम सम्विधान को बदलेंगे तो सोचीए ये क्यों हो रहा है ये बातें जो इनके लोग इधर-उधर से उभारते हैं आस्ते आस्ते जन्ता के मन में डालते हैं और बाद में जब सरकार आती हैं तो ये ऐसे निर्णे लेते हैं जो जन्ता के खिलाफ होते हैं इस सम्विधान के लिए महात्मा गांधी जी लड़े गया, जैसे मैंने कहा आप के पूरवज लड़े, देश की जनता क्यूं लड़ी इस सम्विधान को बनाने के लिए, आजाद होने के लिए एक सामराज़ से, क्योंकि इस सम्विधान में आप सब का अधिकार समान होता है, मतलब आप प्रधान मंत्री हो या आप किसान हो या आप गरीब हो या आपका कोई कारोबार हो सब का अधिकार समान होता है एक तंत्र में और यही लोक तंत्र है जिसको खून और पसीने से हम सब के पूरवचों ने बनाया तो सम्विधान बदलने की बात कैसे उठती है सम्विधान बदलने की बात यूँ उठ रही है कि आपके अधिकार छीनना चाहते है और ये इस तरह से करना चाहते हैं कि आपको पता भी ना चले की हो रहा है और इसलिए आपको जागरूक बनना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्पूर है देखिए चुनाओं में जो भी नेता आपके सामने आता है उसे आपकी बात करनी चाहिए आपने देखा है कि कितनी बहकी सी बाते हो रही है कोई धर्म को उजागर कर रहा है आपकी जजबातों को उठाने के लिए ताकि आप अपने जजबात के अधार पर वोट डालने कोई मीट मचली की बात कर रहा है मास मचली की मोदी जी तो हर बार राजस्ताना कर यही बात करत कि मेरी बेहने बैठी हैं उनको बुरा लगे और वो उसी आधार पर वोट डालने तो आपका ध्यान भटकाने का काम तो धड़ादर तेजी से हो रहा है और अशोच की बात यह है भाई और बेहनों की काफी आपका ध्यान भटक भी जाता है आपकी गलती नहीं है क्योंकि मेरे मीडिया के जो भाई बहन है यहां जो खड़े हैं मेरे दोस्त वो भी अहीं दिखाते हैं जो चाहते हैं कि आप देखें वो भी मोदी जी की कहने पर दिखा रहे हैं आज जितनी भी बड़ी-बड़ी मीडिया की कमपनिया हैं सब बड़े-बड़े उद्योग पतियों के हैं औ तरक्य आप अपने जीवन में देख रहे हैं कि नहीं, इस सवाल का जवाब दीजी मुझे, सुनाई नहीं दिया मुझे, नहीं देख रहे हैं, यहां जितने नौजवान बैठें आप बताईए, हाथ उपर करके बताईए कि कितनों को नौकरी मिली है सरकार से, मेरी बेहने, आप जब बाजार जाती है कुछ खरीदने के लिए, जब त्योहार होता है जैसे अब नवरातरी का त्योहार है, आपको कुछ खरीदना पड़ता है, आप चाहते हैं कि बच्चे अच्छे अच्छे कपड़े पहने, त्योहार का दिन है, घर में कुछ अच्छा स पके तो आपको मुश्किल होती है कि आसानी से सब खरीद सकती है मुश्किल होती है ना पहले से जादा मुश्किल है कि कम जादा बहुत महंगाई बढ़ गई है अब आप समझे इस बात को अभी तक जब तक चुनाओ आया तब तक आप गैस सिलिंडर को कितने का खरीद रहे ग्यारा सो, बारा सो रुपए, चुनावाने लगा, नेता क्या कहने लगे भाजपा के, चार सो रुपए का आप सिलिंडर ले लीजिए, तो जब चार सो रुपए का सिलिंडर ये आपको चुनाव के पहले दे सकते हैं, तो पिछले तीन साल से क्यों खरीद वा रहे थे बारा मेहंगाई इतनी हैं मेरी बेहने सब जगह रही है जहां मैं जाती हूँ कि हम कैसे करे हैं हम खुद कमा रही हैं हम खुद काम कर रही है खैती में लेकिन पूरा हो नहीं रहा है मेरे भाई रहा है SKYSAN फूरी हो नहीं रही है खेती से क्योंकि खेती करने के लिए जितने समान अब इस्टमाल कर रहे है। सब पे GST लगी हुई है सब महंगा हो गया है तो कमाई कैसे होगी पहले रोजगार खेती से बनती थी बनते थे अब नहीं बन पाते क्योंकि खेती में जब कमाई ही नहीं है तो रोजगार कैसे बनेंगे है कि नहीं, आप सर हिला रहे हैं ठीक बात कह रही हूं मैं, कमा नहीं पा रहे हो, जो पलायन करके जा रहा है, शहर में वो कमा नहीं पा रहा है, वो कहते हैं हमें कि हम कमा रहे हैं, हमारी बीवियां काम कर रहे हैं, बच्चे कमा रहे हैं, लेकिन पूरा ही नहीं हो रहा है, क् कि महंगाई एतनी बढ़ चुकी है, ये GST हर चीज पर लगी हुई है, और ये सब गरीबों के लिए है, बड़े-बड़े उद्योगपती फूल रहे हैं, फल रहे हैं, अरे उनके तो लोन माफ किया जा रहे हैं, वो कर्ज लेते हैं, बैंक, बैंक, मांगता ही नहीं है वापस पैसे, मोदी जी ने उनको पूरी छोट दे रखी है, 16,000 क्रोड रुपे की छोट का कर्ज माफ किया है, बड़े-बड़े उद्योगपतियों का, और यहां किसान 10,000 रुपे के लिए आत्महत्या कर रहा है, अपनी बेती की शादी करनी पड़ती है, कर्ज लेना पड़ता ह है, कर्ज लोटा नहीं पाते हैं, उनका कर्ज कोई माफ नहीं कर रहा है, जब आपदा आती है, ओले बरसते हैं, खेद खराब हो जाता है, मुआफजा नहीं मिलता, कर्ज लेना पड़ता है, कर्ज माफ नहीं होता, यह परिस्थितियां हैं आपकी, यह है आपका संघर्ष, ये एक सामूहिक तपस्या है आपकी, ये आपका संघर्ष है जिसने इस देश को बनाया है और आज उस संघर्ष को कोई पहचान नहीं रहा है, सरकार में कोई सुनवाई नहीं है, किसानों ने अंदोलन किया, इन्हों ने काले कानून निकाले, किसानों ने अंदोलन किया, दिल्ली के बाहर जाके बैठे, महीनों के लिए किसान बैठे, सल्दी में बैठे, इनकी बिजली काटी, पानी काटा, लेकिन प्रधान मंत्री जी निकले नहीं अपने घर से बात करने के लिए सुनवाई नहीं हुई सुन तो लेते हैं अगर नहीं करना था उनका काम काले कानून वापिस नहीं लेने थे तो कम से कम सुनवाई कर लेते हैं इस देश में बहुत पड़ी बात है बहुत पुरानी परंपरा है महापुर्शों की नेताओं की जो जो जनता की सेवा कर साथ दाता है उसकी, एक बहुत पुरानी परंपरा है, सेवा की परंपरा है, और उस सेवा की परंपरा की सब से बड़ी चीज यह है की सुन्वाई होती थी, चाये कितना भी बड़ा नेता हो मैं खुद अपने पिता जी के साथ बहुत गूमी प्रधान मंत्री थे उस समय और जैसे ये आपका क्षेत्र ए मुरारिलाल जी उसी तरह से उनका क्षेत्र अमेठी था वहां मैं उनके साथ बहुत गूमी छोटी सी थी पीचे बीचे जाती थी एक दिन किसी महिला के घर में चले गए हम खूब डाटा उन्होंने और मैंने तो कभी ऐसा देखा नहीं था कि मेरे पिता जी को कोई ऐसा डाटा है तो मैंने क्या हो गया कहती है कि मेरा मेरी सड़क नहीं बनाई है छे महीने हो गया मैंने छे महीने पहले आप आये थी मैंने मांगी थी ये सड़क सड़क नहीं नहीं वापिस कैसे आगे प्यार दोंगी मैं प्रेम करूंगी आपसे सब कुछ जो भी है मतलब आपके प्रती मेरी श्रंधा है लेकिन अगर आप ऐसा करोगे तो वोट नहीं दोंगी तो पिताजी ने उनको समझाया अच्छी तरह इसे बिठा के समझाया और बो को सुनी फिर हज के चाय पिलाई सबको उन्होंने लेकिन मेरी मेरा कहने का मतलब क्या है कि देश का प्रधान मंत्री था मेरे पिताजी देश के प्रधान मंत्री थे किसी की जुगई जोपड़ी में गए और उस महिला का अधिकार था कि वो दाटे उन्हें और पिताजी को सुनवाई हुई उस महिला की बात सुनी श्रधा से सुनी और बाहर आय तो मैंने पूछा बुरा नहीं लगा ऐसे डाटा उन्होंने आपको का बुरा क्या यह तो उनका कर्तविया है मेरा कर्तविया है कि मैं इनकी डाट सुनू लेकिन आज यह महाल नहीं है देश में बहनो आज एक बड़ा अजब सा महाल बन गया है, आज आप खड़े होके आप अपने लिए अपना अधिकार मांगेंगे तो पूरी कारवाही हो जाएगी, पुलीस पकड़ लेगी आपको, डाट पड़ेगी आपको, पीटा जाएगा, आज ये महाल बन गया है देश में, और ये मह महाल बनाया किसने है, ये महाल मोदी जी की सरकार ने बनाया है, ये मोदी जी की जो सत्ता है न, जिसको ये पूझते हैं, ये इतनी बढ़ गई है ये सत्ता, कि आपका संघर्ष देख ही नहीं पा रहे हैं, इनको कोई बताने वाला ही नहीं है, ये भी होता है सत्ता में, ये जीत रहे हैं असली सचाई है कि आप हार रहे हैं लोग बोलते हैं क्योंकि डरते हैं सत्ता से तो आप सोचिए मोदी जी की इतनी सत्ता हो गई है कि आजकल उनको कोई सचाई बताने वाला रहा नहीं सब डर रहे हैं उनसे और अजीब सा सिलसला हो रहा है कि जो डर नहीं रहा है बिचारा मुझ खोलता है तो उसको दांट देते हैं या हटा देते हैं परेकर देते हैं तो सचाई समझ नहीं पा रहे हैं और जो संघर्ष है आपका जो रात दिन का आपका संघर्ष है उससे कट चुके हैं वो आप समझ नहीं पा रहे हैं और यही मुझे उनकी बातों में उनके भाशनों में दिखता है इधर उधर की बाते कर रहे हैं लेकिन ठोस आपकी बात नहीं कर रहे हैं किसानों के लिए क्या किया है दस सालों में क्या किया है आपकी आमदनी को बढ़ाने के लिए आपको कहा था कि आपको 15 लाक रुपय आपके खाते में जाएंगे, 15 लाक नहीं दिये, 5 किलो का राशन का बोरा दे दिया, खुद चंदा बटर रहे हैं, पूरे देश भर से, जिस जिसको इन्होंने ठेका दिया है, उससे चंदा ले रहे हैं, आप देखें जो गुजरात में पुल गिरा, और अब ये जो चंदा की सूची आई है, कि भाजप्पा ने कितनी चंदा किस किस से ली, उसमें इनका नाम है जिन्होंने वो पुल बनायाए, जो गिर गया, इसमें उनका नाम है, जिन से वैक्सिन खरी दी गई, जो आप सब को, हम सब को दो दो वैक्सिन लगवाई, कि मोदी जी का चहरा था उस वैक्सिन पे, उनसे भी चंदा ली है, तो इन्होंने तो चंदा सब से ली, और आप के लिये, पांच किलो का राशन, बस इसमें काम चलाओ, क्या यही आपका अधिकार एक लोग तंत्र में, क्या यही आपका अधिकार इस देश में, नहीं, इसलिए मैं कह रही हूँ, जागरुक हो जाओ, आपके रोजगार बनाने के लिए क्या किया, जितने बड़े-बड़े का जरोबार थे सरकार के सारे तमाम इनको पकड़ा दिये, क्यों, कौन है ये लोग, कि देश की पूरी संपत्ती इनको दे रहे हैं, ये आपकी संपत्ती है, मोधी जी की संपत्ती नहीं है, ये मेनद से आपके पूरवजों ने बनाई है, ये आपकी संपत्ती है, और ये सब उनको सौप दी, कर्ज माफ होते हैं उनके, किसान मेहनत करता है, खून पसीना बहाता है, उसका कर्ज माफ नहीं होता, उसको कुछ नहीं मिलता, आपके बेटे, मेरे साथ अभी हेलिकॉप्टर में, CRPF के एक अफसर थे, वो मुझे बता रहे थे, कि उनके इलाके में 17 साल की उमर से, बच्चे दोड़ लगाना शुरू करते थे, मेहनत करना शुरू करते थे, कि हम सेना में भरती होंगे, सेना में भरती होंगे, भरती होने के बाद, सेना में नौकरी करने के बाद भी जब घर आएंगे, हम अपने माता पिता की देखबाल कर पाएंगे, उनके दिल में देश भक्ती की भावना है, दिल में ये भावना थी, कि हम अपने देश के लिए, अपनी जान देने के लिए तयार है मैंने खुद अपनी आखों से भी देखा उत्तर प्रदेश में धीरत शाय तुम थे उस समय मेरे साथ कि रात के तीन चार बजे जब अंधेरा चाया हुआ है सूरज युगा नहीं है नौजवान बच्चे जिनकी अभी उमर भी नहीं है भरती होने के लिए दौड काने दीदी सेना में भरती होना है मोदी जी ने क्या किया उन उमीदों को उन आशाओं को क्या हुआ मोदी जी ने तोड डाला अगनी वीर जैसी स्कीम लाए अब मुंबई में हम यात्रा कर रहे थे एक लड़का आया वही कुछ 21 साल का होगा 20-21 साल का होगा या हो सकता है उससे भी कम रो रहा था कह रहा था दीदी दो बार मेरा नाम सूची में आ गया है दो बार लेकिन मेरा हिम्मत नहीं हो रही है पांच सालों के लिए मैं क्या करूंगा जाकर वापस आकर क्या होगा तो मैंने का माता पिता क्या कहते हैं का पिता जी कह रहे है कि मत जाओ कोई नहीं फायदा नहीं है. उमने का, मैं ने सुना कि बहुत सारों के साथ यह हो रहा है. तो वनने का बिलकल दी, यह जो अगनीवी is로that. एक हम सेना में जाना ही नहीं रहे हैं, यह हम ने कितना परिष्रम किया हो, Кितनी महिंद की हो, हम जाना नहीं चाह रहे हैं रोजगार पैदा करने के जितने माधियम थे वो लगभग बंद हो गए हैं ये छोटे कारोबार छोटे बिजनस छोटी दुकाने जैसिक पहुत छोटे छोटे व्यापारी बनाते हैं उससे रोजगार मिलता है मैंने खेती किसानी की बात की खेती किसानी से रोजगार मिलता था छोटे कारोबार की कमर तोड़ दी जी एस टी लाए नोट बंदी लाए अब बताईए नोट बंदी में आपको खड़ा कर दिया कतार में ठीक है अब तो आठ साल पुरानी बात है तो भूल भी गय होंगे आप क्योंकि आपने deash bhakti की भावना से वह काम किया जब आपको कहा गया कि काला धना रहा है तो आपने कहा चलो मैं भी अपने देश के लिए जितने पैशे हैं मेरे पास मैं ले जाता हो bank में बदलने मेरी बेहने बैठी हैं मेरी एक बचों की अध्यापिका थी उन्होंने मुझे बताया कि उनकी माता जी पिचासी साल की माता जी ने कुछ पैसे एकठे करके अपने पलंग के नीचे रखे हुए थे और वो कह रही थी कि उस समय की बात बता रही हूं मैं जब नोट बंदी हुई तो अन्होंने मुझे का कि सोचए कि मुझे भी नहीं मालम था कि उन्होंने छिपा के थोड़े-थोड़े पैसे एकठे किये थे तो जब नोटबंदी के समय सब को अपने पैसे निकालने पड़े तो मैंने पूछा मा ये क्या रखा है तो उने का मैं थोड़ा सा सोचा कि मैं अपने पोती-पोतियों के लिए कुछ खरीद लूगी तो मैंने थोड़ा-थोड़ा हमेशा कभी-कभी मौका मिला तो इकठा कर वो सारे पैसे नोटबंदी के समय आपने लोटाएं लोटाएं की नहीं आपने लोटाएं आपसे मांगे गए मोदी जी ने खुद कहा देश-भक्ति के लिए काला धन आएगा फिर क्या हुआ आठ साल बाद काले धन की सूची निकल आई निकल आई कि किसने कितनी चंदा ल टेहिए कि कम से कम सूची तो है पहले पता नहीं चलता था कि राजनितिक दल किसे चंदा ले रहे हैं अब सूची तो है लेकिन सूची में देखिए जड़ा पढ़ लीजिए जागरुक बन जाईए पढ़ लीजिए उस सूची को उसमें कितने नाम है आप जैसे मैंने कहा ao Covid के vaccine वालों के, Pull के ठेकों वालों के, जिनों ने सढके बनाई हैं, उनको जिनको ठेका दिया, उससे चंदा लिया, आपको याद है वो कविता, जो बच्पन में सुनाई जाती थी हमें, चंदा मामा दूर के, याद है, रही चंदा मामा दूर के, खूब खाये पूर के, खुद सोनी के थाली में खाए और जनता को टूटी हुई प्याली में खिलाया यही हो रहा है आपके साथ आज और यहां चुनावी मंच है उस पे इस वजे से मैं नहीं कह रही हूँ कि मैं चुनावी मंच पे खड़ी हुई हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप वोट दो मुझे सच मुझ दुख होता है सच मुझ दुख होता है देख के कि इस देश में हज क्या हो रहा है आपके पूरवजों की तरह मेरे पूरवजों ने भी जान दिया है इस देश के लिए मैंने भी शहादत देखी है अपने पिता की, अपनी दादी जी की आज जीवन उन्होंने आपके लिए काम किया, सेवा के भावना उनके दिल में थी ये जो हमारी पुरानी परंपरा है, हमारी हिंदु धर्म की परंपरा है हम किसको पूझते हैं, बताइए, हमने भगवान राम को पूझा, भगवान राम के पास सत्ता थी इसलिए हमने पूझा आज तक हम उनको पूझते हैं क्यों, क्योंकि उनके पास सत्ता थी, उनके पास सत्ता नहीं थी क्योंकि हम उनको इसलिए पूझते हैं क्योंकि एक नैतिक आधार डाला उन्होंने नैतिक थी जनता के प्रती श्रद्धा थी सेवा थी तपस्या थी इसलिए पूझा हमने इसलिए आज तक हम उनको पूझते हैं हमारे जितने भी महापुर्ष रहे हैं, जितने भी बगवान रहे हैं, उन्होंने क्या किया, सत्ता को त्यागा, हमने सत्ता को कभी नहीं पूजा, ये हमारा धर्म कभी नहीं रहा है, चाहे बगवान राम को देखिए, चाहे मा भारत को पढ़िए, क्या पांड़मों के पास स नहीं थी सत्ता, हमेशा हमारी श्रद्धा इस देश में हमारे धर्म ने सिखाया, उसके प्रती रही है, जिसने सेवा भाव से, आदर से, जनता की सेवा की है, हमेशा महातमा गांधी जी को देखिए, तो ये एक भावना होती है, और हम इस भावना को अपने नेताओं में ढूंडते हैं, और हो सकता है, कि आपने शुरू में यही भावना देख कर, या सोच के कि ये भावना है मोदी जी के दिल में भी, उनको आपने आगे बढ़ाया, लेकिन आज परिस्थितियों को देखिए ना क्या हो रहा है, सत्ता के लिए सब कुछ कर रहे हैं, सरकारे तोड़ देते हैं, पूरा देश देख रहा है, पूरा देश देख रहा है कि पैसों के बल पर तूट रही है सरकार, कि विधायकों को सौ सौ क्रोड रुपे दिये जा रहे हैं सरकार को तूटने के लिए, सरक कि प्रपिष्रद्धा कहां हैं, आप सब से चंदधा ले जो चंदधा नहीं दे रहा है उस पे यगंसी डाल रहे हैं, तो Friends of agency का काम बंद, क्या यह ही नतिकता ढूंड रहे हैं, आप अपने नेताओं में, क्या आप अंधे हो गया है, कि cholिए करते हैं, मोदी जी कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, कुछ भी करें, गलत बात है, इससे नुकसान आपका हो रहा है, मोदी जी का नुकसान नहीं हो रहा है, भाजयपा के बड़े-बड़े मंत्रियों का नुकसान नहीं हो रहा है, मैं तो इतना कहूंगी कि हम लोगों का भी नुकसान नहीं ह हो रहा है क्योंकि आपकी कृपा से आपने हम सब को इतना दिया है कि हमारे भविष्य तो सुरक्षित हैं आपने दिया है लेकिन आपका भविष्य सुरक्षित करने का काम काम कौन कर रहा है आज ये बताईए क्योंकि मुझे तो नहीं दिख रहा है न रोजगार बन रहे हैं म किसानों की कोई मदद है श्रमिक सबसे शोषित है यहाँ पे आप खड़े पुलिस की अधिकारी खड़े है पेंशन का क्या हुआ आपको पेंशन क्यों नहीं मिल सकता जहाँ जहाँ कॉंग्रेस के प्रदेश सरकार हैं आपको पेंशन पुराना मिल रहा है लेकिन भाजपा की सरकारे क्यों नहीं दे रही हैं आपको पेंशन आपके प्रदी कोई श्रद्धा नहीं है सैनिकों के प्रदी कोई श्रद्धा नहीं है जो सीमा पे खड़े होकर हमारी रक्षा कर रहा है जान देने के लिए तयार है उसको अगनीवीर पकड़ा दिया आपन तो आपने देखा, देखा ना, कहीं कुछ आ रहा है कि कितने बड़े गहने हैं, कहीं लाखों या क्रोड़ों के कपड़े हैं, तो कहीं कुछ, कहीं कुछ, किसान कैसे शादी कराता है अपनी बेटी का, मैं आप से पूछ रही हूँ, कैसे शादी कराते हो, आज जो माहौल है इस देश में कैसे शादी कराते हो कर्ज लेते हो कि नहीं लेना पड़ता है न तो ये परिस्थितियां है ये संघर्ष है आपका इस संघर्ष को आप नहीं पहचानोंगे तो सरकार कभी नहीं पहचानेगी ये असलियत है आज इस देश की कि ये इस देश का गरीब और गरीब होते चले जा रहा है और जो बड़े-बड़े गिने-चुने उद्योगपती हैं जो इनके मित्र है वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं उनको पूरी देश की संपत्ति दी जा रही है तो जब आपकी पुरानी पुरंपरंपरा है आपकी धार्मिक परंपरा है सामाजिक परंपरा है कि आप अपने नेताओं में सेवा भाव ढूंडें आपके प्रतिश रद्धा ढूंडें और मांगें तो आज क्या हो गया है आज आप सब कुछ देख के चुप क्यूं है आप क्यूं कहरें कि यह सब ठीक है खरीदें दीजिए इने सरकार चंदा लेने दीजिए गलत लोगों से चाहे हमारे लिए रोजगार बनाएं ना बनाएं महंगाई बढ़ती जाए सब कुछ होता जाए हमें कोई बात नहीं करने दीजिए MSP मिले ना मिले क्यूं मान लिया है आपने यह कि अब ऐसा ही चलेगा इस तिती को बदलने की शक्ति आपके हातों में है सबसे बड़ी शक्ति लोगतंत्र ने महात्मा गांधी के अंदोलन ने आपको दिया आपके पूरवजों के अंदोलन ने आपको आजादी दी आजादी इसलिए दी क्योंकि आपके हात में वोट का अधिकार मिले और आप आखे मूंद करके जाके पोलिंग में वोट दे देंगे अपना किसका नुक्सान होगा आपका नुक्सान होगा मैं सिर्फ इतना कहने आई हूँ आपसे जागरुक बन जाएए इस वोट में आपके अगले पाँच सालों का भविश्य है यह जो लड़के खड़े हुए यहां तुम्हारा भविश्य है तुम अपना भविश्य बनाना चाहते हो अपने लिए रोजगार चाहते हो तो सही वोट डालो पता करो कि कौन सा राजनीतिक दल क्या कह रहा है कोई मास मचली की बात कर रहा है करने दो उसे उसे वोट मत दो अपना कोई आपके धर्म की बात असलिए कर रहा है क्योंकि उसको वोट चाहिए पहचानो उसको जो कॉंग्रेस पार्टी आज कह रही है कि किसानों के लिए MSP का कानून बनेगा कानून बनेगा आपका अधिकार बनेगा आपको MSP मिलेगी कॉंग्रेस पार्टी कह रही है कि अगनी वीर को खतम करेंगे हम कि 30 लाक सरकारी पद खाली हैं मोदी जी की सरकार में दस सालों से खाली पड़े हैं, तुम खाली पड़े हो, तुम खाली पड़े हो, तुम खाली पड़े हो, और तुम्हेरा वहाँ पद खाली पड़ा है, लेकिन उसको भरने की कोई का कोई प्रयास नहीं हुआ है, तुम खाली पड़े हो, तुम बेरोजगार हो, हम कह रहे हैं उन पदों को भरेंगे और तुम्हें रोजगार देंगे हम कह रहे हैं कि सना तक पास बच्चों को हम अप्रेंटिस्शिप देंगे जैसे रईजों के बच्चे जाते हैं ना पढ़ाई खतम करने के बाद इंटर्शिप करते हैं उनको पैसा भी मिलता है कमपनियों से उस तरह कि अप्रेंटिस्शिप हम आपके लिए लाएंगे एक लाख रुपया मिलेगा आपको जब तक आपकी नौकरी नहीं मिलेगी बाच हजार क्रोड का हम फंड बनाना चाहते हैं कि नौजवान जब अपना कुछ छोटा सा कारोबार शुरू करना चाहता है उसको उस फंड से पैसे मिले ताकि वो कारोबार शुरू कर पाए क्योंकि हम चाहते हैं कि छोटी जो कारोबार है और मध्यम जो कारोबार है उनक कितनी मेहनत करते हैं आप जब मैं यूपी में काम कर रही थी मैंने बहुत देखा कुछ बच्चे तो 6-6 सालों के लिए इंतजार कर रहे थे पेपर लीक हुआ फिर से दिया फिर से फीज भरी फिर से ट्यूशन किया फिर से लीक हुआ फिर भी नियुक्ति नहीं हुई हम एक जॉब कैलिंडर बनाना चाहते हैं जिसमें शुरू से अंत तक एक्जाम का दिन रिजल्ट का दिन नियुक्ति का दिन पहले से तैह हो जाए कोई अधिकारी या कोई उसके साथ आगे पीछे करने की कोशिश करें तो उस पे सक्त कारवाई हो और पेपर लीक के खिलाफ हम ए कंदों पे हैं चाहे आप मेरी पुलिस की बहने आप मुस्कुरा रही हैं आप दिन रात काम करती हैं फिर भी घर जाती हैं तो बच्चों को समालती है ना फिर भी आप ही देखती हैं कि सब को खाना मिला कि बच्चे ठीक हैं पढ़ाई की सबसे ज्यादा बोज महिला उठात जान रहे हैं कि इन दस सालों में मोदी जी ने महिलाओं के लिए बड़ी-बड़ी बातें तो की लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठाए तो हम चाहते हैं कि हर परिवार में जो सबसे बड़ी महिला है उसको साल आना एक लाक रुपए मिले ताकि उसकी थोड़ी बचत हो जाए पचास प्रतिशत जो सरकारी भरतियां है उसमें से प्रचास प्रतिशत महिलाओं को मिलेंगे मतलब महिलाओं के लिए मारक्षित करेंगे चाहे जितने जो पहले के अरक्षन है उसी के तहित फिर यहाँ पे चिरंजीवी योजना थी, अब आपने सर्कार बदल दी, क्या हुआ, कौन बताएगा लगभग बंध होने के कगार पे हैं, जो 25 लाग का मुफ्त इलाज मिलने लगा था आपको, वो अब 5 लाग तक आ गया है तो हम चार हैं कि पूरे देश में हम ऐसी स्कीम लाएं कि 25 लाग रुपे तक सब का मुफ्त का इलाज हो स्वास की सुविधाएं पूरी मिलें मैंने किसानों की बात की, आपके रिन माफी की बात की, आपको मालूम होगा कि कहां कॉंग्रेस कॉंग्रेस की जहां सरकारे हैं, वहां पे किसानों के रिन माफ किये गए हैं हम देश भर में किसानों के रिन को माफ करने के लिए एक आयोग बनाएंगे जो स्थाई आयोग होगा ऐसा नहीं होगा कि एक समय रिन सबके माफ हो गए लेकिन जिस जिस का रिन है वो उस आयोग में जाकर अपने रिन माफ लगा तार करा पाएंगे फसल का जो नुकसान होता है उसका मौावजा आजकल आपको मिलता नहीं ठीक धंग से आपके फसल के नुकसान के मौावजे के लिए तीस दिन के अंदर अंदर पूरा मौावजा मिलने के लिए हम कानून बनाएंगे नई क्रिशी की आयात, निर्यात की नीती बनाएंगे, भूमी हीनों को हम जमीन का वितरन करेंगे उनके लिए, और गाओं के किसानों को मजबूत करने का पूरा प्रयास ऐसा करेंगे, कि जितने भी क्रिशी में इस्तमाल होने वाले समान हैं, उनकी GST हटाई जाएगी, वो GST मुक्त हो जाएगी, तो ये सब काम हम आपके लिए करना चाहते हैं, अब आप कहेंगे कि मंच पे खड़े होके तो कुछ भी कह सकते हैं, आपने तो सुना है मोदी जी से, बहुत बड़ी-बड़ी बातें कि आपके सामने फिर कुछ करके नहीं दिखाया, जब-जब चुना हो आया, तो फिर इधर-उधर की बातें मास, मचली, धर्म, जाती की बातें शुरू, तो ये प्रमान क्या है, कि ये जो प्रियंका गांधी आपके सामने खड़ी होके बोल रही है, या सचिन पाइलर जी बोल रहे हैं, हम ये करके दिखाएंगे, इसका प्रमान ये है, आप देखिए कि कॉंग्रेस की सरकारें किस प्रदेश में हैं और वहां क्या काम हो रहा है, कॉंग्रेस की सरकार करनाटका में बनी, हमने चुनाओ से पहले गैरंटी दी थी, कि महिलाओं को 2000 रुपे हर महीने मिलेंगे, वो आज मिल रहे हैं, हमने 36 गड़ में कहा था OPS लागू हुआ वहां पे, जब हमारी सरकार थी, हमने हमाचल में कहा कि OPS लागू होगा, आज लागू है, हमने हमाचल में कहा कि 1500 रुपे हर महीने महिलाओं को मिलेंगे, वो देना शुरू कर दिया है, तो आपको जागरुक बनके देखना चाहिए, कि यह जो कह रहे हैं, इसमें सच है कि नहीं, आपको पता चलेगा कि कॉंग्रेस की जहां-जहां सरकार है, वहां हम काम करके दिखा रहे हैं, हम समझते हैं, कि यह देश आस्था का देश है, हमारी आस्था आप से जुड़ी है, आप देश की जंता हो, मैंने पहले ही कहा, कि हमें आपने बहुत कुछ दिया, तो जितनी भी सेवा हम करेंगे आपकी, चाहे जितनी भी पीड़ी आपकी सेवा में लगें, वो कम होगा, आपका रिन हम नहीं चुका पाएंगे, आस्था का प्रमान हमारा धर्म क्या कहता है कि आस्था का प्रमान क्या है आस्था का प्रमान त्याग होता है होता है कि नहीं सत्ता को पकड़ के रखना नहीं होता है तो पहचान लीजिए कि क्या हो रहा है पहचान लीजिए कि देश में जो सरकार चल रही है वो सिर्फ अपने लिए अपने बड़े-बड़े उद्योगपती मित्रों के लिए सत्ता में रहने के लिए चल रही है। खुला सब के सामने बोल देते हैं कि हम सरकार तोड डालेंगे। आपने वोट दिया कोई बात नहीं हम इसको तोड देंगे। सब जानते हैं कि कैसी तोड़ी जा रही है। फैसों के बल पर। तो आज जो आस्था मेरे दिल में आपके प्रती है। इस देश के जनता के प्रती है। उसको मन में रखते हुए मैं आपके सामने खड़ी हूं। और मैं फिर से आपको सिर्फ ये बात कहना चाहती हूं। कि ये देश आगे बढ़ा है क्योंकि आप जागरुक रहे हैं। आप आसपास के देशों को देखिए। पाकिस्तान को देखिए। आसपास के सब देश जो है स्री लंका को देखिए। नेपाल को देखिए, क्या भारत देश की तरह आगे बढ़े, नहीं बढ़े, यहां हम इसलिए आगे बढ़ पाए क्योंकि हमारे देश में लोग तंत्र है, हम इसलिए आगे पढ़ पाए क्योंकि हमारे नेताओं ने जो राजनेतिक दल आए, जो सरकारे बनी, वो हमेशा जन के लिए काम करने का उन्होंने काम किया और वो ये समझे कि जब तक जन्ता मजबूत नहीं होगी जब तक जन्ता ससकत नहीं होगी तब तक ये देश आगे नहीं बढ़ेगा लेकिन आज उसका उल्टा हो रहा है आज आपको दबाने का काम हो रहा है तरें तरें की बातें आप का चुनाव नही है यह सिर्फ Congress Party और भाजपा के बी चुनाव नही है यह अपने देश को बनाने वाला ऊटुनाव है कि देश का भविष्य करेगा यह जो संविधान को खतम करने की बात करते हैं इसे आपके अधिकार कमजोर होंगे आपके अधिकार खत्म होंगे, जो सब आप मांगते हैं अपने लिए वो आप मांग भी नहीं पाएंगे ये जो वोट है, क्या पता ये वोट भी कतम नकर दाले तो जागरुक रहिए ये समविधान आपको बचाता है आपको अधिकार देता है आपके देश को, हमारे देश को मजबूत बनाना, बनाता है इसलिए इस समविधान को बचाने का चुनाओ है तो ये बात आप एकतम गहराई से समझ जीजे और जब इस बात को आप गहराई से समझेंगे और आप समझेंगे कि इस सम्विधान का आपके जीवन में क्या मिला है और आपके जीवन में इसकी क्या भूमिका है तब आप समझेंगे कि इस चुनाओं में आपको इधर उधर बिल्कुल नहीं देखना है इनकी बातों में बिल्कुल नहीं पढ़ना है आपको याद है महाभारत में जब अरजुन ने निशाना मारा तो मचली की आँख को देख के निशाना मारा उनका ध्यान न इधर गया न उधर गया सिर्फ मचली की आँख दिखी उन्हें उसी तरह आप सब जितने भी लोग यहां खड़े हैं अरजुन बन जाओ मेरी बेहने आप भी अरजुन बन जाओ अपना ध्यान अपने उपर और कहीं नहीं किसी नेता पे नहीं किसी राजनीतिक दल पे नहीं किसी की बातों पे नहीं किसी मास मचली की बातों पे नहीं धर्म की बातों पे नहीं जाती की बातों पे नहीं अपने भवेश्य पर आपका भविष्य मजबूत कौन बनाएगा, आपका भविष्य मजबूत कैसे होगा, कौन सा ये राजनीतिक दल है जिसने काम करके दिखाया है और जो आपके लिए काम करके दिखायेगा, इसी पे अपना ध्यान रखो, अपने भविष्य को मजबूत बनाओ, जागरुक बनो और इस देश को इन लोगों से बचाओ, यही आगरे है मेरा, क्योंकि जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, आप इस बात को आज समझेंगे, या पांच साल बाद समझेंगे और भुगतने के बाद, या फिर दस साल बाद समझेंगे, ये आपके हाथों में है, अगर आप आज ज आपका है, आपने हमेशा देश की हिफाज़त की है, आपने अपने बच्चों को सरहद पे भेजा है, राजिस्तान के बच्चे, हर्याना के, उत्तरप्रदेश के, उत्राखंड के, सबसे ज्यादा सैनिक है, आप अपनी देश की हिफाज़त जिस तरह करते हैं, उसी तरह अ मैं चाहती हूँ कि आपके बड़े बच्चे भी बड़े हो अच्छी तरह से फूले फ़ले उनका भविश्य मजबूत बने और यही हम सब चाहते हैं जितने भी मंज पर नेता बैठे हैं तो आज आपके हाथों में बहुत बड़ी जिम्मेदारी है उसको पूरे विवेक से निभाईए और अपने आपको अपनी ही शक्ति को पहचानते हुए अपने आपको मजबूत बनाईए आपने बहुत ध्यान से मेरी बाते सुनी काफी लंबी बाते मी कर ली मैंने आपका बह जैहिंद एक और बार जैहिंद जैहिंद धन्यवाद